हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज मैं बिल्कुल एक नया टॉपिक आपके सामने लेकर आई हूँ, जो कि है cereals. cereals को हम हिंदी में बोलते हैं अनाज, और हमारे मील में या हमारे भोजन में सबसे ज़्यादा अमाउंट में जो हम कंज्यूम करते हैं या सबसे ज़्यादा पोर्शन हमारी थाली में जो कवर करता है वो होता है cereal या फिर अनाज। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि cereal क्या होते हैं। जनरली cereal ग्रेन्स जो होते हैं ये सीड्स होते हैं जो कि बिलोंग करते हैं कहाँ से, ग्रास फैमिली से। तो सारे cereal जो है वो कौन सी फैमिली से बिलोंग करते हैं, ग्रास फैमिली से। कुछ प्रिंसिपल क्रॉप्स होती हैं जिनको हम कंज्यूम करते हैं, जैसे कि राइस, वीट, मेज़, कॉर्न, ज्वार, रागी एंड बाजरा। और साथ ही साथ देखिए जो टर्म cereal है ये केवल लिमिटेड इन सब cereals के, cereal क्रॉप्स के लिए नहीं, बल्कि इनसे बनने वाले जितने भी उत्पाद हैं, जैसे कि आटा बनता है या फ्लावर बनता है, मील है, ब्रेड है, पास्ता, मैक्रोनी, जो भी cereal से बन रहे हैं उत्पाद, उनको भी हम क्या करते हैं, cereal की कैटेगरी में ही रखेंगे। नेक्स्ट देखिए हम बात करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ ग्रेन की। तो जनरली ये देखिए कि जन, जित, जो भी cereals होते हैं उनका स्ट्रक्चर सिमिलर ही होता है, ऑलमोस्ट सिमिलर होते हैं, थोड़े-थोड़े इंडिविजुअल डिफरेंसेस होते हैं। बट जब हम स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो स्ट्रक्चर ऑफ ग्रेन में देखिए ये वीट का लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रक्चर आपके सामने दिखाया जा रहा है। आप देख सकते हैं कि जो होल वीट है, जब हम इसको लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन में हम इसको आ, करते हैं, इसको इसका लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन करते हैं, तो हम देखेंगे कि वीट जो है जैसा आपको पिक्चर में दिख रहा है इस तरीके से दिखता है। जनरली देखिए जो तीन पार्ट में डिवाइड होता है कोई भी ग्रेन, कोई भी cereal ग्रेन जो है वो एंडोस्पर्म है, जर्म है और ब्रान है। इन तीन पार्ट में बेसिकली डिवाइड होता है। तो जो एंडोस्पर्म होता है वो कितना एरिया कवर करता है, 83%, जबकि जो जर्म होता है वो 14.5% और जो ब्रान होता है वो 2.5% एरिया जो है वो कवर करता है। अब देखिए इसमें आपको बहुत से और भी इंडिविजुअल अलग-अलग दिख रहे होंगे, आपको अलग-अलग इसके और भी पार्ट दिख रहे होंगे। जैसे कि ब्रान में हम देखते हैं epidermis, hypodermis, cross cells, tube cells, seed coat या इसी को हम टेस्टा, टेस्टा बोलते हैं, और न्यूसेलस सेल्स जो होती हैं वो पाई जाती हैं। और देखिए यहाँ पे ये पेरिकार्प की भी बात हमने की है। जब में देखिए स्क्वेटलम पाया जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट एंडोस्पर्म में हम देख रहे हैं एल्यूरॉन सेल्स होती हैं, endosperm cells with starch granules, है ना। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं यहाँ पर हेयर ऑफ ब्रशेस हैं और यहाँ पे हम देखें हैं ब्रैकेट्स या फिर इसको चाफ भी बोलते हैं। तो इस तरीके से हमने क्या देख लिया कि ग्रेन का जो स्ट्रक्चर है वो हमने देखा। ग्रेन जो है वो इटसेल्फ डिवाइड होता है तीन आ, ने, मतलब अगर हम स्ट्रक्चर समझने की बात करें तो तीन आ, हम ये देखते हैं कि पूरा जो ग्रेन है वो तीन पार्ट कंसिस्ट करता है, एंडोस्पर्म, जर्म और ब्रान, है ना, जिसमें सबसे ज़्यादा एरिया जो कवर करता है वो एंडोस्पर्म कवर करता है।
देखिए नेक्स्ट हम बात करेंगे ब्रान की और पेरिकार्प की। तो हमने पिक्चर में देखा था, यहाँ पे मैंने पिक्चर इसलिए सेट कर दिया है ताकि इस पिक्चर को हम कोरिलेट कर पाएँ, ठीक है। तो ब्रान और पेरिकार्प की बात कर रहे हैं, देखिए इस पोर्शन की बात हम जनरली कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए ब्रान जो होता है वो इटसेल्फ कंसिस्ट करता है बहुत मेनी लेयर, यानी ब्रान जो होता है उसमें देखिए आपको बहुत सी लेयर्स यहाँ पे दिख रही होंगी, बहुत सी लेयर इटसेल्फ कंसिस्ट करता है। तो इसमें देखिए जो पहली लेयर होती है एपिडर्मिस, देखिए पिक्चर में ये एपिडर्मिस की बात हम कर रहे हैं। तो ये क्या है, this is the outer layer consist of thin wall long rectangular cells. ये सबसे बाहरी कवर होती है जो कि लॉन्ग थिन वॉल्ड और लॉन्ग और रेक्टेंगुलर जो सेल्स होती हैं उनको कंटेन करती है। उसके नीचे हम देख रहे हैं हाइपोडर्मिस। हाइपोडर्मिस जो होती है वो एपिडर्मिस के बाद होती है और हाइपोडर्म टू वेरिंग थिकनेस, हम देखा जाता है कि इसका थिकनेस अलग-अलग cereal में अलग-अलग होता है। फिर देखिए हम बात करें ट्यूब सेल्स की। ट्यूब सेल्स जो होती हैं वो इनर मोस्ट लेयर होती है पेरिकार्प की। देखिए पेरिकार्प ट्यूब सेल पर ही जाके ख़त्म हो जाता है। तो इनर मोस्ट सबसे अंदर की लेयर को हम क्या बोलते हैं, tube cell. Tear during the ripening the seed, जैसे सीड राइप होता है या मैच्योर होता है तो उस समय ये जो, अ, ट्यूब सेल है ये टेयर होती हैं। The mature grain जो होता है वो they represent by a layer of branching hypha like cells, जिनको हम ट्यूब सेल कहते हैं। तो बेसिकली ये कह रहे हैं कि ट्यूब सेल हमें कब दिखेगी, जब सीड जो है वो मैच्योर होगा तब हमें ट्यूब सेल जो होती है वो दिखती है। फिर देखिए बात हम बात, अ, अब नेक्स्ट कर रहे हैं सीड कोट की या फिर टेस्टा की। तो ये एक, अ, थिन सिंगल या फिर डबल लेयर होती है और inner layer of the testa of wheat is often deeply pigmented which gives the grain its characteristic colour. Generally जो भी सीड का हमें कलर दिख रहा होता है वो किस वजह से होता है, सीड कोट या टेस्टा की वजह से होता है। फिर देखिए हम देखते हैं न्यूसेलर, अ, टिश्यूज जो होते हैं ये टेस्टा के नेक्स्ट हम इनको देखते हैं, या टेस्टा, अ, के ऊपर अगर हम चलते हैं ब्रान की एरिया में तो हमें जो मिलेगा वो होता है न्यूसेल, न्यूसेलर टिश्यूज़। और ये क्या होते हैं, ये हाइलिन लेयर होती है which is colourless and devoid of any obvious cellular structure. तो जनरली ये जो लेयर है न्यूसेलर टिश्यूज जो होते हैं ये क्या होते हैं, कलरलेस होते हैं और, अ, बेसिकली, अ, और हम क्या देख रहे हैं, which colourless and devoid of any obvious cellular structure. तो इनका कोई भी सेलुलर स्ट्रक्चर ये डिपेंड करता है इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल अलग-अलग cereals पर। नेक्स्ट देखिए हम बात कर रहे हैं एल्यूरॉन सेल्स की। एल्यूरॉन सेल्स जैसा कि आप जानते हैं कि एल्यूरॉन सेल्स किसका पार्ट होती हैं, एल्यूरॉन सेल जो है ये पार्ट होती हैं जनरली किसका हम देख पा रहे हैं कि एल्यूरॉन सेल जो है वो पार्ट होती है एंडोस्पर्म का, है ना। तो एंडोस्पर्म में आप यहाँ पे ये देख पा रहे होंगे कि एल्यूरॉन सेल आपको दिख रही हैं। जनरली एंडोस्पर्म जो होता है वो surrounded by the one or more layers of cells known as aleurone cell. मुझे मार्कर यूज़ ही करना पड़ेगा। देखिए ये आपका एरिया जो है, ये एरिया है एंडोस्पर्म। एंडोस्पर्म में ये जो लेयर आपको दिख रही है साइड साइड से, इसी को हम क्या बोलते हैं, एल्यूरॉन सेल्स बोलते हैं। देखिए इस पिक्चर में एकदम क्लियरली इंडिकेट किया हुआ है कि एल्यूरॉन सेल कहाँ पर है। तो ये डिपेंड करेगा अलग अलग ग्रेन, अलग अलग cereal पे कि एक या दो जितनी भी लेयर्स पाई जाती हैं उनको हम क्या बोलते हैं, एल्यूरॉन सेल बोलते हैं। और ये कंसिस्ट करती है seven percent of grain weight. जितना भी ग्रेन का वेट है वो सेवन परसेंट किसकी वजह से होता है, एल्यूरॉन सेल की वजह से होता है। और जो सेल है वो कंटेन करती है twenty percent, twenty percent each of protein, oil and mineral matter, है ना। तो हम जितना भी प्रोटीन, ऑयल और मिनरल मैटर है उसका ट्वेंटी परसेंट कहाँ पर होगा, एल्यूरॉन सेल में होगा। और जो सेल होती है वो रिच होती है नियासिन में। और जनरली हम देखते हैं जो फाइटिक एसिड या फाइटेट जो होता है वो भी कहाँ पर देखा जाता है, एल्यूरॉन सेल में ही हम देखते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं एंडोस्पर्म की। देखिए एंडोस्पर्म मैंने आपको बताया कि ये एरिया क्या है, एंडोस्पर्म है। तो जनरली ये क्या कंसिस्ट करता है, cells of various size, shape and different composition. Generally यहाँ पे जो सेल्स आपको दिखेंगी वो अलग-अलग साइज़ की दिखेंगी, अलग-अलग शेप की दिखेंगी और अलग-अलग कंपोजिशन की दिखेंगी। और जनरली ये मेनली क्या कंसिस्ट करते हैं, स्टार्च, है ना। अब देखिए हम कह रहे हैं स्टार्च और थोड़ा बहुत प्रोटीन। जो स्टार्च होता है वो किस फॉर्म में होता है, स्फेरिकल ग्रेन्यूल्स के फॉर्म में होता है, which are single granules और tightly pack together and embedded in a matrix of protein. तो जनरली देखिए जब भी हम cereal की बात करते हैं तो हमें पता है कि cereal जो है वो गुड सोर्स होता है किसका, स्टार्च का। और जो प्रोटीन पाई जाती है वो भी कहाँ पे, एंडोस्पर्म में पाई जाएगी। तो जो स्टार्च या फिर जो प्रोटीन जो कि cereal में होती है वो कहाँ पे पाई जाती है, cereal के एंडोस्पर्म के पार्ट में पाई जाती है। फिर नेक्स्ट देखिए हम बात कर रहे हैं जर्म का या फिर एम्ब्रियो का, जो कि ये एरिया कवर करता है। देखिए it separates from endosperm by scutellum which has functions of mobilizing the stored food in the endosperm and transmitted them to the embryo when the grain germinated. Generally ये जो लेयर आपको दिख रही है, देखिए स्क्वेटलम है ना, तो एंडोस्पर्म को जर्म से अलग कैसे किया जाता है, एक स्क्वेटलम की एक लेयर होती है जो कि एंडोस्पर्म को जर्म से अलग करती है, है ना। तो इसका काम क्या होता है, जनरली जो स्क्वेटलम होती है, फंक्शन क्या होता है स्क्वेटलम का कि ये मोबिलाइज करती है स्टोर्ड फूड को in the endosperm and transmitted them to the embryo when grain germinated. यानी जो भी फूड स्टोर हो रहा है उसका मोबिलाइजेशन करती है कहाँ पे, एंडोस्पर्म में, है ना। इन किस केस में, जब सीड मैच्योर हो रहा होता है। बट जब क्या होता है, हम जर्मिनेशन कराते हैं तो जो जर्मिनेशन, अ, कराने के दौरान एंडोस्पर्म में जो न्यूट्रिएंट्स है वो कहाँ पे ट्रांसफर, ट्रांसफ़र होते हैं, एम्ब्रियो या फिर ग्रेन के पास, और तभी जो ग्रेन है वो क्या होता है, जर्मिनेट होता है। ठीक है, तो germ and scutellum are rich in protein and fat. Generally protein और फैट में ये रिच होती हैं, और most of vitamin in the grains are present in the scutellum. Generally जो विटामिन्स होते हैं वो कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, स्क्वेटलम में। तो इस तरीके से, अ, फ्रेंड्स हमने ये देखा कि cereal, अ, जनरली ग्रास फैमिली से बिलोंग करते हैं, कौन-कौन से प्रिंसिपल cereal हम कंज्यूम करते हैं और cereal का स्ट्रक्चर क्या है। स्ट्रक्चर बहुत ही कॉमन है, कई बार एंडोस्पर्म, ब्रान और जो है, अ, जर्म, इन सब के बारे में पूछा जाता है। इसमें कुछ टर्म जैसे कि स्क्वेटलम है, ब्रान की जो लेयर्स हैं, एपिडर्मिस, हाइपोडर्मिस और एंडोस्पर्म तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पूछा जाता है कि जो cereal होता है उसमें स्टार्च कहाँ पे, कौन से पार्ट पे स्टोर होता है, तो हमें पता होना चाहिए एंडोस्पर्म में जो स्टार्च का स्टोरेज होता है। तो कैसी लगी वीडियो आपको? अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you friends.